हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल SMART STUDY में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 24 करेंगे, जो कि class 8 की है और विषय है हिंदी। ये worksheet 17 दिसंबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट अकबरी लोटा। बेटा, पिछली वर्कशीट में हमने देखा था कि झाऊलाल जी के बारे में, लाला झाऊलाल जी के बारे में बात की जा रही थी कि वो घर से, परिवार से अच्छे थे, अच्छा खाते थे, अच्छा पहनते थे, लेकिन जब उनकी वाइफ ने उनसे ढाई सौ रुपये मांगे तब एक बार तो उन्होंने मना मना तो नहीं किया, लेकिन एक बार तो उन्होंने कहा कि भाई अभी है नहीं, दे दूंगा। तब उनकी वाइफ कहती भाई अभी दोगे या अगले हफ्ते दोगे, अगर तुम नहीं दे पा रहे हो तो मैं मेरे भाई से ले लेती हूँ। तब झाऊलाल जी ने बोला कि नहीं, पैसे मैं तुम्हें दे दूँगा, अगले हफ्ते जो हफ्ता है उसके सातवें दिन तुम्हारे हाथ में पैसे होंगे। अब देखते हैं आगे क्या है वर्कशीट में। लेकिन जब चार दिन जो तो में यूं ही बीत गए और रुपए का कोई भी प्रबंध ना हो सका, तब उन्हें चिंता होने लगी। तो झाऊलाल जी ने ये कहा था कि भाई सातवें दिन मैं तुम्हें पैसे दे दूंगा, जो ढाई सौ रुपये उनकी वाइफ ने मांगे थे। तब वो कहने लगे कि भाई चार दिन तो यूं ही बीत गए, अभी तक पैसों का कोई इंतजाम हुआ नहीं। प्रश्न अपनी प्रतिष्ठा का था, अपने ही घर में अपनी साख का था। मतलब अब देखो, जब वादा कर दिया था भी मैं तुम्हें दूंगा और नहीं देंगे तो अपना सवाल कहाँ आ जाता, अपनी प्रतिष्ठा कहा जाता, अपनी बात कहा जाता कि भाई ये बात बोली थी। देने का पक्का वादा करके अगर अब न दे सके तो अपने मन में वे क्या सोचेगी, उसकी नज़रों में उसकी क्या मूल्य रह जाएगा। तब वो ये सोचे कि उसने अपनी वाइफ से प्रॉमिस कर रहा था कि भाई वो पैसे देंगे, सातवें दिन वो पैसे देंगे, अगर वो अब पैसे नहीं दे पाते तो उनकी क्या इज्जत रह जाएगी अपनी वाइफ की नज़रों में। अपनी वाह वाही की सैकड़ों गाथाएं सुना चुके थे, अब जो एक काम पड़ा तो चारों खाने चित हो रहे हैं। वो हमेशा अपनी तारीफ करते रहते थे कि भाई मैंने ये किया वो किया, लेकिन अब जब ज़रूरत पड़ी तब वो कह रहे कि अब चारों खाने चित हो गए, मतलब कुछ भी नहीं हो पाएगा। यह पहली बार उसके मुंह खोल खोल कर कुछ रुपयों का सवाल किया था। इस समय अगर दम दबाकर निकल भागे तो फिर उससे क्या मुंह दिखाएंगे। वो कह रहे हैं कि उसने पहली बार ही कुछ पैसे मांगे थे मुझसे और मैं अगर अभी मना कर देता हूँ तो भाई मैं क्या उसके सामने मुंह दिखाऊंगा अपना आगे के लिए। खैर एक दिन और बीता। पांचवें दिन घबराकर उन्होंने पंडित बिलवासी मिश्र को अपनी विपदा सुनाई। उन्होंने पांचवें दिन, देखो चार दिन तो बीत गए, सातवें दिन उन्होंने कहा था कि पैसे देंगे, अब आई पांचवा दिन। पांचवें दिन उन्होंने आखिरकार क्या कहा, घबरा कर भी क्या कहा, पंडित बिलवासी मिश्र से अपनी विपदा, जो उनकी विपदा थी उसके बारे में बताया। संयोग कुछ ऐसा बिगड़ा था कि बिलवासी जी भी उस समय बिल्कुल खुश्क थे, मतलब कि खुश्क का मतलब कि खाली थे। उस समय क्या हुआ, संयोग ऐसा था कि बिलवासी के पास में, जो पंडित बिलवासी थे उनके पास में भी कोई पैसा नहीं था, वो भी क्या थे, खुश्क थे। उन्होंने कहा मेरे पास तो नहीं है, पर मैं कहीं से मांग जांच कर लाने की कोशिश करूंगा, अगर मिल गया तो कल शाम तक तुम्हें मकान पर मिलूंगा। तो अब जो पंडित बिलवासी थे उन्होंने क्या कहा, भाई मेरे पास अभी तो कुछ पैसा है नहीं, लेकिन मैं किसी से मांग जांच कर, मतलब किसी से पूछ कर मांग कर तुम्हें बताता हूँ, अगर मिल जाता है मैं कोशिश करूँगा, और अगर मिल जाता है तो शाम को तुमसे मकान पर मिलूंगा।
उसके बाद देखो क्या है, डामल फांसी न कर देगी, केवल ज़रा हंस देगी। तो अब डामल फांसी मतलब आजीवन कारावास का दंड या देश निकाला। डामल फांसी का मतलब क्या होता है कि या तो आजीवन कारावास, जिससे कि मतलब पूरे जीवन कारावास जेल में डाल दिया जाए, का जो दंड मिलता है या देश से निकाला जाता है, उसको हम आम भाषा में क्या कहते हैं, डामलवासी। न कर देगी, केवल जरा हंस देगी, पर वह कैसी हंसी होगी, कल्पना मात्र से ही झाऊलाल के मरोड़ पैदा हो जाती थी। अब देखो, अगर आपने किसी से प्रॉमिस किया है और वो प्रॉमिस आप पूरा नहीं कर पा रहे हैं, तो क्या कह रहे हैं कि डामल फांसी तो न कर देगी, मतलब भाई कहीं देश निकाला या इस तरह से कुछ ज़्यादा मतलब तंग तो नहीं करेगी, थोड़ा सा हंस देगी, लेकिन हंस जो वो हंसेगी वो कल्पना से ही मेरे पेट में मरोड़े उठ जाते हैं, मतलब मुझे इतनी टेंशन हो जाती है। आज शाम को पंडित झाऊलाल छत पर टहल रहे थे, कुछ प्यास मालूम हुई। उन्होंने नौकर को आवाज़ दी, नौकर नहीं था, खुद उनकी पत्नी पानी लेकर आई। तो शाम को जब नौकर वो मतलब टेंशन में तो थे ही, घूम रहे थे, उन्हें प्यास लगी, उन्होंने नौकर को आवाज़ दी, नौकर तो था नहीं, तो उनकी वाइफ खुद ही आ गई उनको पानी लेकर। बिलवासी मिश्र को आना ही था, यदि यदि न आए तो वो मनी मनी सोचे कि बिलवासी जो मिश्र जिन्होंने उनसे बात करी थी उनको आना ही है, अगर वो न आए तो। वही शाम आज थी, हफ्ते का अंतिम दिन। आज क्या आ गई, अंतिम दिन आ गया। उन्होंने कहा था कि भाई आज ला कर दूंगा, कल ढाई सौ रुपये या तो गिन देना या सारी हेकड़ी हाथ धोना। यह सच है कि कल रुपए न आने पर उनकी स्त्री उन्हें या कहीं रुपए का प्रबंध न कर सके। देखो क्या कह रहा है कि भाई यही वही शाम आज थी, हफ्ते का अंतिम दिन था, कल ढाई सौ रुपये या तो गिन देना या सारी हेकड़ी हाथ में धोना। वो ये सोचा था कि या तो कल ढाई सौ रुपये मैं उसके हाथ में दे दूँ, भाई गिन कर उसको दे दूँ तो मेरी मेरी जो इज्जत है वो बनी रहेगी, या क्या करूँ जो मेरी इतनी हेकड़ी मारता था। हेकड़ी का मतलब है यहाँ पे कि भाई अक्कड़, जो अक्कड़ मतलब मैं ये करता हूँ मैं वो करता हूँ, जो वो अक्कड़ मारता था वो सारी की सारी क्या हो जाएगी, हाथ से उसे धोना पड़ेगा। मतलब कि हाथ से वो सारी की सारी जो अक्कड़ वो उसने इतने टाइम तक अपने मारी थी वो सारी की सारी उसके हट जाएगी। और यह सच है कि कल रुपए न आने पर उसकी स्त्री उन्हें कहीं रुपए का प्रबंध वे कर न सके। तो अब देखो अगर कल रुपए ना दिए तो उनकी वाइफ उनको बार बार में यही बोलेगी कि आप कहीं से रुपए का प्रबंध भी नहीं कर सके, भाई तुम्हारे पास नहीं थे तो तुम कहीं से प्रबंध भी नहीं कर, कर सके, मैंने तो तुमसे पहली बार ही मांगे थे ना, फिर भी तुम प्रबंध नहीं कर सके। तो ये बहुत उधेड़बन में थे, मतलब बहुत ऐसा सोच रहे थे भी क्या किया जाए क्या ना किया जाए, है ना। तो इसी टेंशन में झाऊलाल थे। तो देखेंगे कि आगे की वर्कशीट में क्या जो झाऊलाल जी हैं वो पैसे दे पाते हैं या नहीं दे पाते। तो अब देखिए बेटा यहाँ दिए गए हैं शब्दार्थ। तो आइए देखते हैं शब्दार्थ। प्रबंध का मतलब इंतजाम करना, उसने कहा था भाई कुछ पैसों का प्रबंध कर दो, प्रबंध का मतलब होता है इंतजाम। शुष्क मतलब खाली, कि यहाँ पे जो पंडित बिलवासी थे वो भी क्या थे, शुष्क थे, शुष्क मतलब कि खाली थे, उनके पास में भी कोई पैसा नहीं था। हेकड़ी का मतलब होता है अक्कड़, कि जब हम अक्कड़ मारते हैं हम ये कर देंगे वो कर देंगे, जब लेकिन जब टाइम आता है तब क्या हम वो कर पाते हैं। इसके बाद है डामल फांसी मतलब जीवन आजीवन कारावास का दंड या देश निकाला। उसके बाद उधेड़ बुन मतलब कि इस दुविधा में थे, उधेड़ बुन का मतलब कि इस दुविधा में थे कि क्या किया जाए, ये करूं कैसे पैसे लाऊं क्या करूं, वो इसी उधेड़ बुन में थे। ठीक है बेटा, तो आज की वर्कशीट हमने अभी रीड कर ली, अच्छे से समझ ली। अब हम इसके करते हैं क्वेश्चन आंसर। बेटा ये शब्दार्थ भी आप ज़रूर अपनी वर्कशीट में नोट करेंगे।
अब करते हैं हम क्वेश्चन आंसर। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन, पैसों का इंतजाम ना होने पर लाला झाऊलाल को कौन सी चिंता सता रही थी? कौन सी चिंता सता रही थी कि उनकी प्रतिष्ठा पे बात आ गई थी कि भाई मैंने तो ये किया है वो किया है, लेकिन अगर पैसे ना आए तो उनकी वाइफ उनको कितना सुनाएगी या कितना उनको बोलेगी, है ना। तो आइए करते हैं इसका आंसर हम। तो देखते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर वन, पैसों का इंतजाम ना होने पर लाला झाऊलाल को कौन सी चिंता सता रही थी? कौन सी चिंता सता रही थी बेटा? पैसों का इंतजाम न होने पर झाऊलाल को लग रहा था कि उनकी प्रतिष्ठा चली जाएगी क्योंकि उन्होंने पैसे देने का वादा किया था। उनकी जो प्रतिष्ठा थी, मान था, सम्मान था, वो चला जाएगा। क्यों? क्योंकि उन्होंने प्रॉमिस किया था। और बेटा आपको पता है कि जब हम कोई प्रॉमिस करते हैं तो उसे हमें ज़रूर निभाना चाहिए। तो पैसों का इंतजाम ना होने पर झाऊलाल को लग रहा था कि उनकी प्रतिष्ठा चली जाएगी क्योंकि उन्होंने पैसे देने का वादा किया था। अब हम करते हैं प्रश्न नंबर टू। प्रश्न नंबर टू देखिए बेटा क्या दिया गया है। लाला जी के मित्र पंडित बिलवासी जी ने उनसे क्या वादा किया? उन्होंने क्या कहा था कि भाई देखो अभी तो मेरे पास में है नहीं, लेकिन जब मैं किसी से मांग जांच कर कोशिश करता हूँ और शाम को तुम्हें दे दूंगा। तो आइए करते हैं इसका आंसर हम। तो देखिए बेटा आंसर नंबर तीन, आंसर नंबर टू बेटा, लाला जी के मित्र पंडित बिलवासी जी ने उन्हें वादा किया था कि अगर इधर उधर से पैसे मिले तो कल शाम तक उनके पास पहुंच जाएंगे। वो कहते हैं कि भाई उन्होंने क्या कहा था, भाई मैं इधर उधर से जांच मांच कर देखता हूँ कि कहीं मुझे थोड़े से पैसे मिल जाएं, अगर कहीं से मिल जाते हैं तो कल शाम तक आपके मकान तक पहुँचा दूंगा ना। तो यही बात हुई थी। लाला जी के मित्र पंडित बिलवासी जी ने उन्हें वादा किया था कि अगर इधर उधर से पैसे मिले तो कल शाम तक उनके पास पहुँच जाएंगे। अब हम करते हैं प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन देखिए बेटा क्या है, लाला जी ने नौकर को क्यों आवाज़ दी? लाला जी को क्या लग रही थी, बहुत प्यास लग रही थी और उन्हें पानी की ज़रूरत थी, इसीलिए लाला जी ने नौकर को आवाज़ दी। तो आइए करते हैं इसका आंसर नंबर तीन। तो देखिए बेटा आंसर नंबर तीन, लाला जी ने नौकर को आवाज़ क्यों दी? लाला जी ने नौकर को पानी लाने के लिए आवाज़ दी क्योंकि उनको प्यास लग रही थी। तो यहाँ पे ये भी लिख सकते हैं लाला जी को प्यास लग रही थी इसीलिए उन्होंने उन नौकर को पानी लाने के लिए आवाज़ दी। तो यहाँ पे ये भी ऐड कर दीजिएगा, चाहे लाला जी को प्यास लग रही थी, करना चाहे तो कर दीजिए, नहीं तो वो भी सही है बेटा। लाला जी को प्यास लग रही थी इसीलिए लाला जी ने नौकर को पानी लाने के लिए आवाज़ दी। ठीक है, अब हम करते हैं प्रश्न नंबर फोर। देखिए क्या है प्रश्न नंबर, प्रश्न नंबर फोर देखिए बेटा, आपके साथ क्या कभी ऐसा हुआ है जब आपने किसी से कोई वायदा करके उसे पूरा करने की स्थिति में न हो? आप अप-, अपना पूरा अनुभव लिखिए। तो बेटा क्या आपने कभी ऐसा किया है कि किसी से आपने कोई वादा किया हो और उसको पूरा ना किया हो तो आपको कैसा लगा, इसके बारे में आपको यहाँ पे लिखना है। तो मैं एग्जाम्पल के लिए आपको लिखा दूंगी कि ऐसा ऐसा हुआ था, बट आप एक्चुअल में अपना एक एक्सपीरियंस यहाँ पे लिखेंगे जो आपने कभी किसी से प्रॉमिस किया और किसी रीज़न से आप उसको ना निभा पाए हो। तो आइए करते हैं आंसर नंबर फोर।
तो देखिए बेटा आंसर नंबर फोर, जब जब मैं छठी कक्षा में था या थी, जैसे भी आप गर्ल हैं तो थी और बॉय हैं तो था, तब मैं अपने सहपाठी की पुस्तक घर ले आया था। उस पुस्तक में प्रश्न सरल भाषा में प्रश्न उत्तर लिख दीजिएगा, प्रश्न उत्तर सरल भाषा में दिए गए थे। मैंने वादा किया था कि कल सुबह लौटा दूंगा। देखो क्या हुआ था, जब मैं छठी कक्षा में थी तब मैंने अपने पुस्तक, मेरे सहपाठी मतलब मेरा फ्रेंड था, उससे मैंने अपनी एक पुस्तक मांगी, उसकी पुस्तक मांगी कि मुझे घर ले जाने के लिए दे दे, क्योंकि उसमें जो प्रश्न दिए गए थे, क्वेश्चन आंसर दिए गए थे, वो बहुत ही ईजी लैंग्वेज में दिए गए थे। क्योंकि उसमें जो प्रश्न सरल भाषा में दिए गए थे, मैंने वादा किया था कि कल सुबह मैं उसको लौटा दूंगा। लेकिन हुआ क्या, लेकिन तबीयत खराब होने की वजह से, लेकिन तबीयत खराब होने के कारण मैं दो दिन तक स्कूल नहीं गया, और जब स्कूल नहीं गया तो इस प्रकार मैंने अपना वादा पूरा नहीं किया। लेकिन मुझे बहुत बुरा लगा इसके लिए, लेकिन मेरा फ्रेंड भी अच्छा फ्रेंड था, इसलिए वो समझ गया कि इसकी तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए अपना प्रॉमिस पूरा नहीं कर पाया। तो इस तरह से आप कुछ भी एक, अपनी एक कभी जब आपने प्रॉमिस किया हो उसको नहीं निभा पाए हो, तो इस तरह से इसके अंदर कुछ भी और ऐड कर दीजिएगा। तो बेटा आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.